हेलो आई पी सीधे यूट्यूब चैनल ते तो हादा सारें दा बहुत-बहुत स्वागत्त है सो आज आपा स्टार्ट करने वाले हा कंप्यूटर दी सीरीज हाँ जी में कि तो हाँ नुसादे चैनल दे उत्ते मिल गया होगा अपने कोले सीरीज पही है उस दे ना ली असी हुन की करन जा रहे हां थियूरी लेक्चर दे जा रहे हां आई पी सी दे यूट्यूब चैनल दे होते इदे विच सारा कंटेंट तो नुकराया जाओगा बिल्कुल शुरू तो लेके बिल्कुल अखीर तक सारे पेपर ली चाहे हो एससी द रहुँगा ठिक है सो मेरा नाम आम अमित चलो अप्पा लेक्चर जा स्टार्ट करते हैं कि सब्सेल पहला आपणेटrial है कंप्योटर सेलो रहे होगा और इलेक्ट्रोनिक डिवाईस आज जा झो लेक्चर होगा शेज और मnis को आप डीप नहीं पढ़ांगे धीपthest जो ऐगां और परद स्मेशन न कर दोगैंस डीजी बीज कई सबस्क्रस भी करा डंखत है बट आपने कोले जो भी electronic devices हो दिया ने जिमें की washing machine होगी mobile phone हो गया computer हो गया यह सारे कीने अपने कोले electronic devices ने क्योंकि एदे विच एक processing दी power हो दिया जडिके अपा control कर साख़ा ठीक है जी so next की यह था computer computer शाब्दा कित्तों आया हुआ है अहो computer शाब्द दूसरा most important question की है जो computer शाब्द है ओ latin पा शाब्द शाब्द कंप्यूट न आया हुआ है तЬ commute न मतलब की होँद है the calculation करना की करना calculation करना गणना करना computer जाप्ध की होंद ऐसाँ गणना करना paper दा डुजा most important question कि यह किए जो computer शाब्दा कित हो आया Latin पाशाथ वाया ठीक है थे Latin पाशाद की कप्यूट मतलब की होंद आ गणना करना अगला किया कहन आख computer is combination of software and hardware हां जी computer की यह software थे अपने कोले हाडवेर ने नेक्स्ट अपने कोले किया है इन्पूट डिवाइस कंप्यूटर दे विच की होंदा है इन्पूट डिवाइस प्रोसेसिंग डिवाइस ते आउटपुट डिवाइस मन के चलो जिमेही अपना कंप्यूटर है ताहे इन्पूट लेंदा है ठीक है ते आउटपूट देंदा है बिच्च की होंदा होदे processing मान के चलो दो पलस दो एक यह input है इत्थे ने process किता इत्थे की देता चार देता था इस तरीके नड़ा अपना computer कम कर दा primary and secondary memory is also included in computer system कि केंदा है के computer दे विच दो तरीके दी memory होंदिया इक होंदिया primary memory एक होंदिया secondary memory तुसी यह निस होतना कि मैं सिर्फ उपरो परो ही क्यों दासके जा रहे हैं अगले जो chapter होंगे अगले जो चैप्टर होंगे अगले जो पूरे पूरे चैप्टर होंगे memory दो next की है computer program is based on different programming language like HLLL थे LLL HLL की है high level language थे low level language computer program होंदेने ओ की दे उते काम कार देने high level language थे low level language थे बन देने की होंदिया के में होंदिया examples की ने इस सारियां आपा करांगे so next अपने कोले की है so next अपने कोले की है software थे hardware की होंदे software is a part of computer system which is not tangible tangible ना मतलब होंदे जिन्हों अपा touch कर साकदे not tangible ना मतलब जिन्हों अपा touch नहीं कासा थे एनू कदे कदे intangible भी लिखे जांद है intangible but hardware are those which are can which we can touch software ओ होंदा है जिन्हों अपा touch नहीं कर सकदे अते hardware ओ होंदा है जिन्हों अपा touch कर सकदे जिमें अपना mobile है computer है यह नों अपा touch कर सा दिया पर जे मैं थो नों कहां तो उसी अपनों touch कर सा दियो नहीं जित उसी WhatsApp नों इंस्टाग्राम नों चला साकते हो पर touch नहीं कर सकते तो any hardware in computer is nothing without software की कह रहे है कि computer कोई भी hardware जो भी hardware है जिमें कोई मालो keyboard है mouse है यह बिना programming दे कुछ भी नहीं या बिना software दे कुछ भी नहीं क्योंकि mouse जवता को दे विच कोई programming नहीं किती होगी ओ अपना function नहीं कर था ठीक है सो की कह रहे है कोई भी hardware computer दे विच बिना software दे कुछ भी नहीं हैगा software is actually set of program paper दे विच most important question की software की होंदा है यह set of program होंदा है ते program की होंदेने program की होंदेने collection of instructions collection of instructions होंदेने ठीक है सो पहला question की है software की होंदा प्रोग्राम दा सेट होंदा है जी मैं हों तुसी मालों दो दब दे हूँ mobile dial pad चो दो दब या थोन्य सक्रीन दे होंदे दो लिख्या हो आगा इठों दी इत्थे तक जान ले भी एदे विच multiple programs होंदेने ठीक है उन्हों ही आपा की कहने है सेट आफ प्रोग्राम की कहला हुंदा है software कहला हुंदा है तो तरीके दा सॉफ्ट्वेर होंदा है किड़ा सिस्टम सॉफ्ट्वेर थी application सॉफ्ट्वेर जो की होंदा है computer नो चलन वीच सहाई होंदा है ति application सॉफ्ट्वेर ओंदा है मतलब जो अपने लिए जरूरी हुंदा है एक है system सॉफ्ट्वेर होंदा है computer नो चलन लेग ज़रूरी हुंदा है application software ओंदा है जो अपने लिए जरूरी हुंदा है Whatsapp किया है computer नो चल साकत है पर आप नहीं एऽ भी नहीं चल साग्यादे वस्टा एंस्टाग्राम एक्स अपने कोले की यह सॉफ्ट्वेर इस्ट्म ते एप्लिकेशन सॉफ्ट्वेर अगला की है है वे आर्डवेर नूँ अपका पेरिफिरल भी कैने पेपर देविच विच वाड़ भी लिख्या आँध्या ता कन्फीूस नहीं होना पेरिफिरल ते हार्वेर इक कोई चीज होंदी ये कीबोर्ड हो गया माउस प्रेंटर सकैनर जेडियां भी जोईस्टिक होगी जेडियां भी चीजाने उन्हों अपकी कै कहने सारे नूं hardware केने या peripheral के या ठीक है जी next आपने कोले कीने input devices next आपने कोले कीने input devices the devices which are used to give the instruction ठीक है एदा एक खास चीज है instructions बीजेडियां डिवाइस्स आने इंस्ट्रक्शन या डाटा देन दे लही तू प्रसेसर उन्हुं की कहने आपना इन्पूड डिवाइस सा इत वह चाहिए जैंडीयां इते प्रोसेसर हों से यह अपने को ले आउट्पूड डिवाइस महा लोगकी बोडना कोई डाठा देता तो डाटा केथे जाओगा प्रसेसर चे प्रसेसर होगा अते अपना आउटपुट शो करूगा ठीक है जी तो एक ही होंदा है देन्दा जी लेंदा किया हो डाटा आउटपुट की देन्दा हो इनफरमेशन एक पर दा मॉस्ट इंपॉर्टन कोश्चन है नेक्स्ट की है की हुंदा इन्पूर्ट डवाइस के डिया हुझे एक कीबोर्ड माउस आपको अगले अपने जड़ी वीडियो बन गया जो इना बारे फुल लेक्ट्टर होंगे होना देविच आप वहां discuss करांगे next आपने को ले processing devices processing devices के डिया हो दियाने देखो the device in the computer which is generally term as CPU consists processing device जिन्हों आपा CPU कहने है computer दे विच एक्चुल दे विच ओदे विच ही हों दिया processing devices हो दियाने एक्चुल दे विच जिन्हों आप CPU central processing unit कहने है वो पूरा प्रोसेसर नहीं होंदा ओदे विच की कुछ होंदा है ALU CU ते MM ALU क्यों होंदा है arithmetic logical unit ठीक है जी ALU क्यों दिया arithmetic logical unit CU क्योंदा है control unit ठीक है CU क्योंदा है control unit ते MM होंदी है main memory mm होंदी है main memory यह दे विच किया है जो ALU CU mm यह तिन्हें मिलके ता कीमना देने central processing unit पर जे मैं कहला ALU CU कठा करदा उन्हों अपा की कहने है processor हां जी यह थोड़ जा बदिया concept है जो शाहिए थोंदों भी नहीं पता होना अपा उन्हीं CPU नहीं processor कहते है पर नहीं ALU CU दे combination नहीं processor कहने है ALU CU mm दे combination नहीं CPU कहने है ALU is used to perform the arithmetic and logical operation यह arithmetic नहीं मैं पलस माइनस यह operation ते logical कहें उन्दे नहीं AND OR की होंदे नहीं आपत उन्हों करामांगे अगे जाके ठीक है arithmetic ते logical operation perform कौन करदा है ALU CU कम क्या होंदा है एक ही करता है control the flow of data from memory to ALU and vice versa vice versa ता मतलब किया है memory to ALU ते ALU to memory vice versa ता मतलब यह होंदा है control unit ता मतलब किया मालों इत्थे कि यह 10 दी जगा है कोई 10 चीज़ा दी जगा है उन्हों मैं 12 पे यह तिया ता उन्हों दो ता वेटिंग चे रहेंगे उन्हों पता के मैं लगू ता उन्हों कौन control करूगा CU control करूगा so next अपने को ले कीने output devices output devices कीने the devices which give information is called output devices ऑसलिगो सबस्टो पहला आपाणे instructions लिखा दिया इन्पुटत की कर दिया इन्पुत plug पाने instruction लिख Axe data लिख 그러 tu इन्पुट devices की कर दिया instructions या data processor दे लो देद्धिया त्यET processor की कर दा है आउट्पूटत दे लिच आपन्वन छुन इन्फरIDEzn देंद loyalty तहें आप अन्य होऔर की किया है कि फिरेंगा प्रोसेश्ट दक्रालर यह धाटर की कि करें है है फशेश्ट कारफका यूत EL कि की बनिम्न टाटर हुग्या थिक हाड़फॉर्म तोफ्ट हाड़ ना मतलब किया है जे तुसी मोनीटर देख रहे हो तुस्य नहीं कर साथे पार देख रहे हो ता ओकी है सौफट फॉर्म पार जो दा प्रिंट आउट निकल गया जिन्हों तुसी टच कार साथ यह उन्हों आपकी कहने हाँ हाड़फॉर्म कहन है अपा इयरफॉर्म ते हैड़फॉर्म एक नहीं कहाँ है बट इन्हादे विच डिफरेंस है की डिफरेंस है ओ तुसी था लेता से नहीं यह सारा आउटपॉट डिवाइस देख पूरा बड़ा लेक्चर अपा अगे जाके करांगे जरूर करांगे तुसी बस एक ओबर देखो भी आपा किस तरीके नहीं त्यारी करनी है ठीक है नेक्स्ट अपने कोले किया है मेमरी नेक्स्ट अपने कोले किया मेमरी देवाइस विच स्टोर डाटा इस काल्ड मेमरी कंप्यूटर दे विच ओर डिवाइस जडी की कर दिया डाटानों स्टोर कर दिया संबाल के राख दिया औनों आपा की कहने नां लिए कि करना इन टोगे वरड मोस्ट आप देमरी डिवाइस स्टोर डाटा इन डिजिटल फाउं और जीरो ते वान वघ्ण से लिगलिए देखोंगे देखोंगे एस अर्यां किस फाम देच लाता स्टोर का दियाने जीरो वाथे वां दी form देवेच डाटा स्टोर कर दियाने जिन्हों अपा डिजिटल फॉर्म भी क्या देदिया नेक्स्ट अपने को लेकिया इन कंप्यूटर तू ताइप आफ मेमरी इस यूज़ वन इन प्राइमरी अनदर इज स्केंडरी ने ओटवагनदे कंप्यूट्र देवेच दो तो त्रीक्य दी मेमरी हूं धिया प्राइमरी थे स्केंडरी इस धाट मैमरी विची यूज़ उज़द बाइ ऊंप्यूट्र तो डू प्रसेशिंग द या प्रसेस द दडडाव्रिमी ओ हुँड होंदी तो कम्पिड्र यूस करर दा कर दाटा नू प्रॉसेस कर रहें कोई भी मालों दो पलस दो चार हो रहे हैं लगे सीग cumin पर यूजर गीजान रहे हैं और बहुत भेगा दाओंप्यूटर को खेल रहा है जो बेव दाद आ कंप्यूटर रहा इने भी ता आपना माल जर्णादा कोई जभाना कटता रखो गाउन्यच कितंते रखोगा िैस रखोगा क्स केंदर् Saskatch temporary memory दे विच रखोगा क्योंकि गए जाखक टक अहोंता कर दधा घिया रम्ह्म qш आर था एग्जेंपल ओफ प्राइमरी मेमरी रहम रों केसे कि ऐग्जेंपल ने प्रैमरी मेमरी च्चेंपल खेंपल ने एक ऐग्जेंपल ने स्क darkest योई रेवल लेवल लैवल लैग्विज वेच कोई भी प्रोग्राम्स लीक्अ कर तबदें वेच भी प्रोग्राम्स 남ी मुँधे अंडरस्टेंड बाए यूजर प्रोग्रामिंग लेंगवेज दो तरीके दी हूं दिया हाई लेवल लेवल सो लो लेवल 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 लेज़ ओ हूं दिया जेडी की यूजर मतलब जो आप मुषकिल हूं दिया कंप्यूटर एनों चंगी तरह सामझ पान दा है यह यूजर एंडरस्टेंडेवल हई लैवल लैंगविज ओ फो हूं दिया जड़ा की यूजर जो कंप्यूटर चलारहे है उसामज सकते है इसी सी प्लस प्लस जावा पाइफन वर्गिया लैंग्यूजेश की देविच आन्डियान है हाई लैवल लैंगविच आपा सारा कु प्रोसेसर स्टिल वर्किंग और मशीन लेंगविज हां जी देखो आपा बहुत अगे तक आगे पर आज भी अपना जड़ा प्रोसेसर है इंटरनल यह वर्किंग की दे उत्ते करदा है जीरो होते वन दे उत्ते ही करदा है भी मतलब किया जे तुसी ए लिखके पर अंदर उन करांगे जिमें कि आज आपने कितिया है जो भी चीज आई इंपूट आउटपूट मेंबरी वगरा जो भी आया है सारा बिलकुल कला कला चैप्टर अलमन के चलो पूरा डीपली अपना पहला कंप्यूटर केड़ा बनाया ठीक है तो आपनो थिवरी पढ़नी आज दे टैम से मस्ट होगी ओ दिन गए कि आपनों सिर्फ फुल फॉर्म पुछलन दे सी त्या आपा दाज दन दे सीगे आज दे टैम से जही तुसी कंप्यूटर नहीं करना हर एक पेपर चे दास्तों पंदरा नंबर दा कंप्यूटर आ रहे है ते जह थोड़ा सही ही एगा थोड़ा बहुत जारा पिछे रह सकता है ओद बाद पढखांगे अपां कंप्यूटर आर्किटेक्चर हिस्टरी ओफ कंप्यूटर कदो कड़ो केड़ा कंप्यूटर बने कि मैं मिकैनिकल कंप्यूटर एक्टोनी एम्प्यूटर है सब पढ़ांगे अग्ये किया यह Kita अब तैप कट की जा गया बहुत इंपोर्टन है MS Office data communication की हुँदा सिंप्लक्स की हुदा duplex हाफ duplex की हुदा सारा कुछ अपा की दे बच पड़ागे data communication अप्टिकल fiber की हुदा सारा कुछ पड़ागे जो पर ढ़ने मबर सिस्टम होगे cyber law most इंपोर्टेंट आज दे टैम दे विच साइबर लो कलापडाई लई ही नहीं एहे आम लाइफ दे विच भी नॉर्मल लाइफ दे विच जे थोड़े नाल कोई भी मुबाइल नार रिलेटर कोई भी एक कंप्यूटर नार रिलेटर क्राइम हो रहा था तुस्सी जी की कारसा हो गया जै कोई भी है जा तॉपिक जड़ा मैंनों लगया कि कंप्यूटर देना रेलेटेड है जिमें कुई मोबैल देना रेलेटेड है या कोई भी है जा टॉपिक ओ सारा आपकी करांगे अपनी ये सीरीज दे बेच करांगे बस मेरे नाड़ जुडे रहो जे तो नूँ साड़ा लेक्चर पसांद आया ता तुसी एनू छेती शेती सब्सक्राइबरों साड़ी चैनल नू लाइक करो दे थले कमेंट करो जड़े मैंने सवाल पुछने वीडियो नू एन्नाक शेर कर दो कि थोड़े चो कोई भी कोई भी बंदा पेपर दे विच कंप प्यूटन मैं कराऊंगा है मेरी गरंटी है थैंक यू वेरी मच्च